Hello students, welcome to extra classes. I am Ishwar Viswas, a passionate biology lecturer. तो देखिए बच्चों, एक डाउट आया था, मतलब डाउट क्या है, recalling video है। एक्चुअल में क्या हुआ था, मैंने जो ये बच्चों को ऑनलाइन लाइव क्लास में पढ़ाया था, तो उस दौरान हुआ क्या था कि मैंने ये मीटिंग रिकॉर्ड नहीं करी थी, तो इस वजह से ये वीडियो यूट्यूब पर नहीं आ पाई। अब बच्चे ने बोला है कि सर ये समझा दीजिए, तो समझा रहे हैं दोबारा से। क्या पता उसके माइंड स्लिप हो गया हो, क्योंकि उसने आ, उसके पास अब कोई पुराने लेक्चर को देखने के लिए कोई रिकॉर्डेड वीडियो तो नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए मैं ये वीडियो दोबारा बना रहा हूँ, ठीक है ना। बस मैं यही चाहता हूँ कि स्टूडेंट्स पढ़ जाएँ अच्छे से। तो देखिए, tissue culture को मैं पढ़ाने जा रहा हूँ और मेरा एक रूल होता है, मैं जब भी पढ़ाता हूँ किसी टॉपिक को दोबारा से भी तो कुछ ना कुछ उसमें ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है आपके साथ भी कि इसमें कुछ एडिशनल चीजें आपको मिले, तो ये थोड़ा सा साइड इफेक्ट है मेरे से दोबारा पूछने का, ठीक है। मैं कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा जोड़ देता हूँ, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं। हम्म तो देखो भाई, बात करते हैं यहाँ पर, है ना, अच्छे से बात करेंगे एकदम। हम्म तो देखो, मैं सीधा बात कर रहा हूँ इसके स्टेप्स की कि tissue culture में हम बेसिकली करते क्या हैं। चलो स्टेप्स को भी छोड़ो, पहले मैं समझाता हूँ tissue culture होता क्या है। देखिए यहाँ पे क्या करते हैं हम, मान के चलिए कोई प्लांट डिफेक्टिव है, जैसे कि मैंने पहले बताया था, ये इसका डिफेक्टिव प्लांट है, ठीक है। और मान के चलो इसका बस इतना सा हिस्सा जो मैं अब ड्रॉ कर रहा हूँ ग्रीन कलर से, ये एकदम फ्रेश हिस्सा है इसका, ठीक है, इसमें कोई भी डिसीज नहीं है। लेकिन जो ये इसका रेड वाला हिस्सा है, मान के चलिए परसेंटेज में बात कर रहा हूँ, मतलब इसका जो प्लांट का मोस्ट ऑफ द पार्ट है वो क्या होगा, डैमेज हो चुका है। सपोज करें क्या हो गया है, डैमेज हो चुका है। लेकिन मुझे सेम यही प्लांट चाहिए, इसके अंदर कोई वेरिएशन नहीं चाहिए, सेम यही प्लांट मुझे चाहिए और डिसीज फ्री चाहिए, क्योंकि इसको तो क्या लग चुकी है, ये तो डिसीज्ड है, ठीक है, ये तो डिसीज्ड प्लांट हो गया, इसके अंदर कोई बीमारी लग चुकी है। लेकिन अगर मुझे इसी से ही कोई ऐसा प्लांट पैदा करना है जो कि डिसीज फ्री हो, ठीक है, डिसीज फ्री हो, तो मैं इस प्लांट के ऐसे हिस्से को चूज करूंगा, ऐसे हिस्से को चूज करूंगा जिसमें कोई डिसीज अभी तक नहीं है, और उस थोड़े से हिस्से से, इस थोड़े से हिस्से से मैं एक न्यू प्लांट ग्रो करने की टेक्निक आजमाऊंगा, ठीक है। यहाँ से अब मैं न्यू प्लांट एक ग्रो करूंगा जो कि पूरा का पूरा ही क्या रहेगा, डिसीज फ्री रहेगा, ठीक है, डिसीज फ्री रहेगा। ऐसा प्लांट मैं यहाँ पे ग्रो करना चाहूंगा। तो देखते हैं टेक्निक क्या है और कैसे मैं इस छोटे से हिस्से से इस पूरे पौधे को पैदा करेंगे, नॉलेज क्या है इसके पीछे की, वो सब कॉन्सेप्ट हम जानेंगे और बने रहे इस वीडियो में। हम्म, तो मैं इसको रेज कर दे रहा हूँ, ठीक है भाई। बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता चल गया कि हमें प्लांट कैसे पैदा करना है किसी भी छोटे से हिस्से से, ठीक है ना। प्लांट का कोई भी छोटा सा हिस्सा, वो कुछ भी हो सकता है, प्लांट का कोई भी टिश्यू हो सकता है या फिर ग्रुप ऑफ सेल हो सकता है, ठीक है ना। क्या हो सकता है, ग्रुप ऑफ सेल हो सकता है।
टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं फिर एक और चीज आपको बताना चाहूंगा, वो ये है कि देखिए प्लांट के टिश्यूज आपने पढ़े होंगे, प्लांट टिश्यूज आपने पढ़े होंगे, ठीक है ना। प्लांट टिश्यूज के देखो अलग-अलग टाइप होते हैं, अगर मैं आपको बताऊं तो, तो प्लांट टिश्यूज के अलग-अलग जो टाइप हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि देखो भाई, आ, दो तरह के टिश्यूज मिलते हैं प्लांट के अंदर। आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, मैं उसको ही रिमाइंड करा रहा हूँ जस्ट, ठीक है ना, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, उसी को बस मैं रिमाइंड करा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो सुनो ध्यान से, प्लांट के अंदर दो तरह के टिश्यूज मिलते हैं, कौन कौन से मिलते हैं मैं लिखने जा रहा हूँ। एक तो मिलता है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू मिलता है, और एक मिलता है परमानेंट टिश्यू, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और परमानेंट टिश्यूज, ठीक है, ये आपने नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे। बस बेसिक ज्ञान में इतना ले लीजिए, मैं बस रिकैप कर रहा हूँ थोड़ा सा, पूरा टिश्यूज पढ़ाऊंगा तो ये लेक्चर फिर टिश्यूज वाला ही लेक्चर बन जाएगा और मैं आपके इस टॉपिक को रिकॉल नहीं करा पाऊंगा, ठीक है। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या होते हैं? ऐसे टिश्यू जो डिवाइड करते हैं, तो इसको हम बोलेंगे डिवाइडिंग टिश्यू, ठीक है ना। ऐसे टिश्यू क्या बोलेंगे हम? डिवाइडिंग टिश्यू बोलेंगे, ठीक है। और ऐसा टिश्यू जो डिवाइड नहीं करता है उसको हम परमानेंट टिश्यू बोलेंगे, तो उसको बोलेंगे हम नॉन डिवाइडिंग टिश्यू बोलेंगे, ठीक है जी। इसको हम क्या बोलेंगे? नॉन डिवाइडिंग टिश्यू बोलेंगे, ठीक है। अब मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज कौन से होते हैं? देखिए ये प्लांट का जो सबसे यंग हिस्सा होता है, एकदम यंग जो पार्ट होता है प्लांट का, ये हमें वहीं पर देखने को मिलेंगे। जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि <laughs> जैसे कि रूट टिप, हम्म, और शूट टिप। रूट क्या होता है, शूट क्या होता है, आप लोग जानते होंगे। रूट होता है जड़ और शूट होता है स्टेम और उसकी ब्रांचेस, ठीक है, उसके टिप पर। तो आपने देखा होगा किसी भी प्लांट के एकदम टिप पर, अगर आप टिप वाले हिस्से को देखेंगे, टिप वाली टहनी को देखेंगे कुछ, तो ये एकदम न्यू दिखती है, एकदम न्यू, है ना, एकदम न्यू दिखता है, क्योंकि यहाँ पर सेल लगातार डिवाइड कर रही होती है। क्या कर रही होती है यहाँ पे सेल? लगातार रैपिड डिवीजन कर रही होती है, तीव्रता से डिवीजन कर रही होती है। तो यहाँ पर एकदम न्यू सेल्स मिलती है, और न्यू सेल बेसिकली कौन सी होती है? डिसीज फ्री होती हैं, डिसीज फ्री होती हैं, ठीक है ना। जो न्यू सेल होती है वो कैसी होती है? डिसीज फ्री होती है, ये बात याद रखिएगा। और मैंने अभी अभी जस्ट आपको बताया कि tissue culture में हम प्लांट का वो हिस्सा लेंगे जो कि डिसीज फ्री है। तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि हम, अ, वेजिटेटिव प्रोपिगेशन में प्लांट का कौन सा टिश्यू लेते हैं, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू लेते हैं या परमानेंट टिश्यू लेते हैं, तो आपको जवाब देना है इस तरह से। देखिए अगर परमानेंट टिश्यू पे डिपेंड करता है कि ये डिसीज फ्री है या डिसीज फ्री नहीं है। अगर ये डिसीज फ्री नहीं है तो इसको हम नहीं ले सकते हैं, और अगर ये डिसीज फ्री है तो इसको हम ले सकते हैं। क्लियर है? और मेरिस्टेमेटिक टिश्यू आ जाए ऑप्शन में तो बोल देंगे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को तो फॉर श्योर ले ही सकते हैं, क्योंकि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हमेशा ही क्या होता है, डिसीज फ्री होता है, ठीक है। हाँ जी, चलिए उसके बाद बात करते हैं।
कि स्टेप्स क्या क्या हैं, ठीक है, स्टेप्स क्या क्या हैं, मैं इसकी बात करने जा रहा हूं आपसे कि स्टेप्स क्या क्या हैं tissue culture के, ठीक है भाई। तो ध्यान से सुनिएगा लेक्चर को, आपके ही फायदे के लिए है ये लेक्चर, ठीक है भाई। तो सबसे पहला है, हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे टिश्यूज को या फिर सेपरेट करेंगे उन सेल को प्लांट से जो कि कहाँ मौजूद हैं, किसी ग्रोइंग टिप पर। और टिप पर कौन सी सेल या टिश्यू मिलता है बताओ, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। कौन सा टिश्यू मिलता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है ना, याद रखना। ये बात मैंने एनसीईआरटी की लाइन से निकाली है, लेकिन मैं आपको डिटेल में भी बता रहा हूँ कि कौन सा टिश्यू हमने लिया होगा, ठीक है जी। चलो इसके बाद आगे बात करते हैं। हाँ जी, इसके बाद नेक्स्ट है, हाँ जी, अब क्या करते हैं, जो हमने प्लांट का वो हिस्सा लिया होगा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से, जो भी हमने चीज ली है, जो भी हमने ग्रुप ऑफ सेल लिया है, ठीक है ना, जो भी हमने ग्रुप ऑफ सेल लिया है उसको मैं एक नाम दे देता हूँ, इसको हम बोलते हैं एक्स प्लांट। क्या बोलते हैं, एक्स प्लांट। मतलब किसी प्लांट का, किसी पुराने प्लांट का हिस्सा ले रहे हैं तो इसलिए उसको क्या बोल दिया है, एक्स प्लांट बोल दिया है। तो उस एक्स प्लांट को हम लेंगे और उसको प्लेस करेंगे आर्टिफिशियल मीडियम में। एक आर्टिफिशियल मीडियम होता है, मतलब वो मीडियम इस तरह से तैयार किया जाता है, वो मीडियम इस तरह से तैयार किया जाता है कि उसमें ये जो हिस्से हैं प्लांट के, ये जो प्लांट के हिस्से में लिया है, मतलब जो ये एक्स प्लांट लिया है, ये अच्छे से क्या कर सके, ग्रो कर सके, ठीक है, डिवाइड कर सके और क्या फॉर्म कर सके, एक कैलस फॉर्म कर सके। देखिए भाई कैलस क्या होता है, कैलस ये होता है कि यहाँ से थोड़ी सी पत्ते निकलने लग जाए, थोड़ी सी रूट्स निकलने लग जाए, ठीक है, तो इसको हम क्या बोल देंगे, अब कैलस बोल देंगे, ठीक है। हम इसको किस में रख रहे हैं, आर्टिफिशियल मीडियम में रख रहे हैं, क्लियर है। और क्या बन गया है, कैलस बन गया है। कैलस क्या होता है, अगर आपको कोई डेफिनेशन पूछ ले तो याद रखना, जब एक्स प्लांट रैपिडली डिवाइड करता है और फॉर्म कर देता है एक स्मॉल ग्रुप ऑफ सेल्स को, तो उसको हम कैलस बोलते हैं, ठीक है ना इंसानों, याद रखना ये बात। इसके बाद आगे बात करते हैं, नेक्स्ट स्टेप क्या है, ठीक है, तो बने रहिए और सुनिए ध्यान से। नेक्स्ट स्टेप है कि अब जो ये कैलस है, ठीक है, कैलस अभी बताया कैलस क्या होता है। अब जो ये कैलस बना है इसको हम ट्रांसफर करेंगे। अभी तो हमने किस में रखा था, आर्टिफिशियल मीडियम में रखा था। अब हम इसको आर्टिफिशियल मीडियम से निकाल करके इसको ट्रांसफर कर देंगे एक हार्मोन मीडियम में। कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, एक हार्मोन मीडियम में। इसको अब ट्रांसफर कर देंगे हार्मोन मीडियम में। और हार्मोन मीडियम में कुछ स्पेशल प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, जो कि अब इस कैलस से फर्दर छोटे छोटे प्रोपेग्यूल्स ग्रो करा देगा। प्रोपेग्यूल्स छोटे छोटे पौधे ग्रो करा देगा, छोटे छोटे पौध, ठीक है ना, वो ग्रो हो जाएंगे इससे, वो ग्रो हो जाएंगे। क्या ग्रो हो गए यहाँ पे, प्रोपेग्यूल्स ग्रो हो गए।
प्रोपेग्यूल्स, ठीक है। और जैसे ही प्रोपेग्यूल्स ग्रो हो जाएंगे और फिर इस प्रोपेग्यूल के ग्रो होने के बाद हम क्या कर सकते हैं, इसको प्लेस कर सकते हैं, सॉरी इसको प्लेस कर सकते हैं सॉइल के अंदर। कहाँ प्लेस कर सकते हैं? सॉइल के अंदर प्लेस कर सकते हैं, जैसे कि मिट्टी में आप इसको बो सकते हो और फिर उससे फ्यूचर में कोई भी मैच्योर प्लांट ग्रो हो जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कैसे हम प्लांट के एक छोटे से हिस्से से, एक छोटे से टिश्यू से, या फिर किसी सेल के ग्रुप से, सेल के ग्रुप बोल दो या टिश्यू बोल दो, बात एक ही है, बस सेंस सेम होना चाहिए, ठीक है। तो उससे हमने कैसे एक मैच्योर प्लांट को ग्रो किया, बहुत ही सिंपल स्टेप है, मैं रिपीट कर रहा हूं एक और बारी। पहले हम उस हिस्से को लेंगे, और जिस हिस्से को लेंगे उसको हम एक्स प्लांट बोलेंगे। उस एक्स प्लांट को हम आर्टिफिशियल मीडियम में रखेंगे। आर्टिफिशियल मीडियम में रखने के बाद वो कैलस बन जाएगा, और कैलस को फिर हम रखेंगे हार्मोन मीडियम में, फिर वो प्रोपेग्यूल्स बन जाएंगे, और प्रोपेग्यूल्स को हम बो देंगे मिट्टी में, और फिर वो मैच्योर प्लांट बन जाएगा। उस तक का हम वेट करेंगे, ठीक है जी। हाँ, अब मैं आपको और कुछ बताता हूँ, ठीक है, एक ड्राइंग से दिखाता हूँ। तो देखो भाई ड्राइंग में क्या, ये प्लांट है, उसका हमने कोई शूट का टिप ले लिया है। शूट का टिप, टिप पर कौन सा टिश्यू होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है, जैसे मैंने बताया था, ठीक है। और फिर उसका प्राइमरी कल्चर कर रहे हैं आर्टिफिशियल मीडियम में, ठीक है, शूट डेवलपमेंट हो गई है। और फिर ऐसे करते करते उसको हार्मोन मीडियम में रखा, और फिर एक प्रोपेग्यूल बन चुका है, और उसको फिर मिट्टी में बो दिया है, और उससे फिर नया प्लांट पैदा हो गया। ये इतना आसान स्टेप है, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ तक बातें क्लियर हो गई हैं। अब मैं अपनी तरफ से कुछ एक्स्ट्रा ज्ञान देना चाहूंगा, क्योंकि आपने मेरे से ये दोबारा से पूछा है, और ये मैंने, ये मैंने ना इसकी हेल्प से लिया जो आप यहाँ देख रहे हैं, ठीक है। फिलहाल फोकस करिए। हाँ जी, तो मीडिया कल्चर क्या होता है, उसके अंदर होता क्या क्या है, कोई बच्चा क्वेश्चन पूछ सकता है। आपकी नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि मीडिया कल्चर क्या क्या होता है मीडिया कल्चर में, ठीक है जी। तो सुनिए ध्यान से, मीडिया कल्चर की बात करी थी हमने और हार्मोन मीडियम की बात करी थी। तो मीडिया कल्चर में क्या क्या होता है वो देख लीजिए। मीडिया कल्चर में होता है macro nutrients, micro nutrients, vitamins, amino acids, nitrogen supplement के सोर्स होते हैं, सोर्स ऑफ कार्बन, ठीक है, और अनडिफाइंड ऑर्गेनिक सप्लीमेंट्स होते हैं और सॉलिडिफाइंग एजेंट होते हैं, ठीक है। मैक्रोन्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट क्या है, इसके लिए मैंने न्यूट्रिशन की एक वीडियो बना रखी है और उसको आप देख सकते हो लाइफ प्रोसेस की प्लेलिस्ट में, जब मैंने प्लांट कैसे कैसे न्यूट्रिशन लेता है उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, ठीक है, आपकी ही क्लास की है। इसके बाद हार्मोन मीडियम में कौन कौन से हार्मोन्स हम यूज करते हैं ये भी आपको याद होना चाहिए। तो हम हार्मोन यूज करते हैं ऑक्सिन और साइटोकाइनिन, ये ही दो क्रिटिकल हार्मोन है जिनका हम यूज करते हैं tissue culture की टेक्निक में, ठीक है ना। और साइटोकाइनिन का रोल भी आपको पता होना चाहिए, ये ऑर्गेनोजेनेसिस में हेल्प करता है। किसमें हेल्प करता है? ऑर्गेनोजेनेसिस। देखो अगर मैं आपको प्रीवियस स्लाइड पे लेकर के चलूं, ठीक है ना, प्रीवियस स्लाइड पे अगर मैं आपको लेकर के चलूं तो यहाँ देखिए, यहाँ पर जो ये कैलस के बाद, देखिए बच्चों, कैलस के बाद एक स्ट्रक्चर चलती है कैलस, ठीक है, कैलस के बनने के बाद थोड़ा सा और डेवलपमेंट होता है, फिर प्रोपेग्यूल बनते हैं, ठीक है, प्रोपेग्यूल्स बनते हैं, और प्रोपेग्यूल्स बनने के बाद में एक प्रोसेस चलती है, इसको हम बोलते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस। और ऑर्गेनोजेनेसिस से ही ठीक है ना, थोड़े से बड़े पौधे बन जाते हैं जो कि अब मिट्टी में बोने लायक हो जाते हैं। तो ऑर्गन डेवलप करने की प्रोसेस को हम बोलते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस, जिसमें कि प्लांट के अंदर वेरियस ऑर्गन डेवलप हो चुके हैं, जैसे कि रूट, शूट, लीव्स वगैरह वगैरह। हम्म, हम्म। अब आगे चलते हैं फिलहाल यहाँ से। और मैंने आपको बताया था कि सॉरी फॉर्मल मीडियम, ठीक है, ये सब मैंने आपको बता दिया है। और बस इसी के साथ अगर आपको लाइफ में, जिंदगी में कोई भी अगर डाउट बनता है तो आप मेरे को बताएं, ठीक है ना, जरूर बताएं, मैं आप लोगों की जरूर हेल्प करूंगा, ठीक है भाई। अरे भाई <laughs> ठीक है जी, आपसे मिलते हैं बाद में।